हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के जो वीडियो का हमारा टॉपिक है, जो जिद्दी से जिद्दी जो पिंपल्स हैं बिल्कुल हटने का नाम ही नहीं ले रहे, उनके लिए मैं आपको बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन लेके आया हूँ। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना, तभी यार आपको पता चल पाएगा जो जिद्दी पिंपल्स हैं उनको कैसे रिमूव किया जाए। तो दोस्तों फिर बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो टीनेज उम्र होती है वो एक ऐसा पड़ाव होता है जिसमें कील मुहासों या कहें पिंपल्स की समस्या आम होती है। और ये समस्या जो होती है बॉयज़ के तुलना में महिलाओं और लड़कियों में ज़्यादा देखी जाती है। और क्योंकि उनके शरीर में हार्मोन्स जो होते हैं वो बदलाव ज़्यादा होते रहते हैं, जो कि एक्ने के शिकार होते हैं। उनके चेहरे पे लाल रंग के दाने जैसे हो जाते हैं, जिन्हें हम कील कहते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इन्हें दबाने पर सफ़ेद रंग का एक पदार्थ निकलता है, आपने देखा होगा कई बार। तो वैसे इन्हें बिल्कुल भी दबाना नहीं चाहिए और इन्हें बिल्कुल भी छेड़ना नहीं चाहिए। ऐसा करने से कील की जगह पर गहरे और स्टेबल स्पॉट रह जाते हैं और साथ ही इन्फेक्शन भी फैल भी जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो फर्स्ट पॉइंट है वो ये है कि कई बार पिंपल्स आने से पहले उस जगह पर दर्द होना शुरू हो जाता है और आप उस दर्द को अच्छी तरह से पहचानते भी होंगे कि यार अब दर्द हो रहा है, यहाँ पे पिंपल्स हो सकता है। जैसे ही आपको पिंपल्स से पहले दर्द होता है या फिर हल्का पिंपल नज़र आता है, तो सबसे पहले आपको टी ट्री ऑयल या फिर एलोवेरा जेल मिलाकर इसे वहाँ पे पिंपल वाली जगह पर लगा लें। दोनों में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। एंटी पिंपल जो होता है फेस वॉश से चेहरा धोने के बाद इसका इस्तेमाल करना है। दोस्तों जो सेकंड स्टेप है वो ये है कि अगर अचानक से कहीं आपको जाना पड़े तो इसे छिपाने के लिए आप कंसीलर लगा सकते हो। कंसीलर जो होता है पिंपल्स पर आपको लगाना है और अच्छी तरह से ब्लेंड कर लें और इससे पिंपल्स छिप जाएगा और इससे होने वाले जो रेडनेस होती है वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी। अब इसके अलावा जो थर्ड पॉइंट है वो एक यार रात में सोने से पहले चेहरे को वॉश करना होगा और इस पर सफ़ेद टूथपेस्ट लगा लें। और आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि हमेशा पिंपल्स के लिए वाइट टूथपेस्ट का ही इस्तेमाल करें। सुबह उठकर आप इसे वॉश कर लें। अब इसके अलावा जो फोर्थ पॉइंट है वो है कि साथ ही आप इससे बचने के लिए नियमित रूप से आप नीम का यूज़ कर सकते हो, तुलसी का यूज़ कर सकते हो और मुल्तानी मिट्टी या फिर बेसन से बने फेस मास्क का यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों ये जो मैंने आपको ये चार ही ऐसे उपाय बताए हैं, अगर आप इन चार उपाय को यूज़ करते हो तो सच में जो जिद्दी से जिद्दी पिंपल्स होते हैं हटने का नाम ही नहीं ले रहे, वो बिल्कुल रिमूव हो जाएंगे। अगर आप मेरे ये चार स्टेप को फॉलो करते हो तो सच में आपके फेस से पिंपल्स की समस्या बिल्कुल दूर हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा ये जो जानकारी आपको बताई गई है वो अच्छी लगी होगी और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि यार वीडियो पसंद आई या नहीं आई, और वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हुई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो और उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिले। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।